हे गाइस, और आज की वीडियो में बात करेंगे HTMX के बारे में, जिसका फुल फॉर्म होता है Hypertext Markup एक्सटेंसिबल। अब ये है क्या? ये एक JavaScript लाइब्रेरी है और कहने को ये आपके JavaScript फ्रेमवर्क या लाइब्रेरी को रिप्लेस कर सकता है, लेकिन ये हमारा सिंपल सा दिखने वाला प्लेन HTML भी बहुत कुछ कर सकता है। एग्जाम्पल के लिए हमारा देख लीजिए एंकर टैग। यहाँ पर मैं क्या रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, page dot H T M L। अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये क्या होगा, ये गेट रिक्वेस्ट भेजेगा हमारे server को और बोलेगा कि भाई page dot H T M L मुझे दे दो। server इसे दे देगा, यानी रिटर्न करेगा, और ये जो भी रिटर्न करेगा server ये यहाँ पे रेंडर कर देगा। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ क्या है, यहाँ पे पेज रिफ्रेश हो रहा है, आप देख सकते हो, राइट। अगर मैं इस पर क्लिक करूँ पेज रिफ्रेश होता है। मुझे नहीं चाहिए, मैं क्या चाहता हूँ कि मैं इस पेज पे, यानी इस करंट पेज पे रह के जिस पेज पे क्लिक कर रहा हूँ उसका डेटा मुझे यहाँ चाहिए। उसके लिए आप क्या यूज़ करते हो, Ajax, राइट। यानी विदाउट पेज रिफ्रेश अगर आप डेटा रेंडर करना चाहते हो डायनेमिकली तो आप उसके लिए Ajax यूज़ करते हो। और व्हाट इफ अगर मैं कहूँ कि मुझे सिर्फ ये HTML zone में रह के ऐसा काम करना है, मुझे कोई अलग से JavaScript यूज़ नहीं करना, तो यहाँ पे रोल आता है HTMX library का। HTMX को खुद hypermedia as engine of application state embrace करता है, आप उसके बारे में अलग से पढ़ सकते हैं। लेकिन अगर HTMX की बात करें तो ये हमें हेल्प करता है डायनेमिक के साथ interactive web pages बनाने में। आप इसको यूज करके वेब पेज के किसी भी पार्ट को बिना उसे रिफ्रेश किए हुए आप उसको अपडेट कर सकते हो। इसके बारे में आप और भी पढ़ सकते हो इसके official doc H T M X dot org पर, लेकिन हम अभी इसको ट्राई करने वाले हैं। इसके लिए हम क्या करेंगे, हम सिंपल इसको क्लियर कर देते हैं। हमें चाहिए normal H T M L page, मिल गया मुझे। इसके बाद मुझे चाहिए HTMX का सपोर्ट, तो मैंने उसको इंपोर्ट कर लिया। आप इसको एन पी एम इंस्टॉल भी कर सकते हो। इसके बाद हम क्या कर सकते हैं, एक सी एस एस ऐड कर लेते हैं बेसिक सा। यहाँ पे मैंने ऐड कर लिया। अब मैं यहाँ पे यूज़ करूंगा नॉर्मल सा एंकर टैग, ठीक है। इसके अंदर लिखता मैं क्लिक मी, राइट। अब मैं यहाँ पे H R E F attribute use नहीं करूंगा, मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा HTMX, और HTMX provide करता है आपको special H T M L attribute, और वो सारे H T M X special attribute start होते हैं hx के साथ, यानी hx प्रीफिक्स है। इसके बाद आप इसके बिहेवियर डिफाइन करते हो, जैसे आपको यहाँ पे गेट करना है, पोस्ट करना है, पुट करना है, डिलीट करना है। लेट्स से मुझे यहाँ पोस्ट करना है, ठीक है। अब मुझे पोस्ट कहाँ करना है उसको बताना पड़ेगा। तो लेट्स से मेरे पास एक URL है जो मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, यानी कि मुझे इस पर डेटा भेजना है, राइट। अब इसको क्लिक करके देखते हैं। यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक क्लास अटैच कर देता हूँ जो एज अ पॉइंटर डिनोट करेगा। तो ये देखिए, राइट। अब लेट्स से मैं इस पर क्लिक करता हूँ और मैं अपने नेटवर्क पे जाऊंगा, ठीक है। इस पर क्लिक किया मैंने और आप ये देखिए यहाँ पे रिस्पॉन्स क्या आया, एक एच वन टैग जिसमें कि यू जस्ट क्लिक में लिखा हुआ है। अब यहाँ पे मैं एलिमेंट टैब में देख लीजिए, यहाँ पे अगर मैं जाता हूँ तो ये मेरा जो एंकर टैग है, अब इसके अंदर क्या दिख रहा है, H one you just click me, right. यानी जो मेरा रिस्पॉन्स है अब यहाँ पे रिप्लेस होके ये हो गया। और अभी भी मैं इस पे क्लिक कर सकता हूँ क्योंकि ये अभी भी क्या एंकर टैग है और इसको रिक्वेस्ट भेजेगा, लेकिन ये जो रिक्वेस्ट भेजेगा एक्जैक्टली यही भेजेगा जो मुझे यहाँ दिख रहा है। लेट्स से अब मैं यहाँ पे क्या करना चाहता हूँ, एक नया कंटेनर ऐड कर रहा है डिव, और इसका लेट्स से मैं आईडी देता हूँ क्लिक डेटा। तो मैं इसको कैसे यूज करूंगा, मैं यहाँ पर वापस प्रीफिक्स यूज करूंगा HX, यानी कि मैं HTMX यूज कर रहा हूँ, और मैं यहाँ पे टारगेट डिफाइन कर दूंगा, यानी मेरा टारगेट क्या रहेगा, क्लिक डेटा। यहाँ पे दिख रहा है मेरा आईडी का नाम है ये, जहाँ पे मुझे डेटा दिखाना है, इसके अंदर दिखाना है, लेकिन ये मेरा आईडी है इसलिए मैं यहाँ पे क्या यूज करूंगा, हैश, ठीक है। अब इसको सेव करते हैं, इस पे जाते हैं, रिफ्रेश, क्लिक मी। अब ये देखिए क्लिक में मेरा वैसे ही है, यानी कि यहाँ पर जो मेरा एंकर टैग है वो रिप्लेस नहीं हुआ उसका कंटेंट। यहाँ पर जो मेरा डिव था क्लिक डेटा, उसके अंदर मेरा रिस्पॉन्स आ गया, राइट। और आप ये देखिए पेज रिफ्रेश भी नहीं हो रहा। ये देखिए क्लिक किया, ये रिक्वेस्ट कौन सा था मेरा, यहाँ पे पोस्ट, क्योंकि मैंने यहाँ पे पोस्ट किया। आप इसको गेट भी कर सकते हो, तो मैंने एच एक्स हाइफन गेट कर दिया, रिफ्रेश, क्लिक मी, और ये देखिए इस बार जो मेरा रिक्वेस्ट क्या होगा आपको दिखेगा क्या, गेट, और इसने डेटा लेके आया और एग्जैक्टली ये डेटा मेरे इस डिव के अंदर आ गया। तो आप देख रहे हो कि without using extra JavaScript code सिर्फ इस लाइब्रेरी को यूज़ करके मैं कैसे यूजिंग ओनली HTML इस तरह के Ajax कॉल कर पा रहा हूँ। व्हाट इफ आप एंकर टैग यूज़ ना करके बटन यूज़ करना चाहते हैं, तो मैं यहाँ पे सीधा बटन रिप्लेस कर देता और यहाँ पे एंकर टैग की जगह पे बटन बंद हो जाता। मुझे क्या करना, अगर इस बटन पे क्लिक हो तो मुझे ये एक्शन परफॉर्म करना है, राइट, इसको गेट करना है। इसके लिए मैं यहाँ पे ट्रिगर डिफाइन करता, एच एक्स हाइफन ट्रिगर। यहाँ पे मैं क्या बोलता, क्लिक, अगर मैं क्लिक करूँ तो। अब यहाँ पे देखिए रिफ्रेश करता हूँ, नेटवर्क टैब बंद, जैसे क्लिक किया आप यहाँ पे देखिए डेटा आ गया, राइट। इसके जगह पे आप क्लिक ना करके आप दूसरा इवेंट भी डिस्क्राइब कर सकते हैं, जैसे कि माउस ओवर। अब मैं क्लिक नहीं करूँगा, सिर्फ माउस ओवर करूँगा, ये देखिए, राइट। यहाँ पे आप माउस ओवर की जगह माउस लीव भी यूज़ कर सकते हो। आप यहाँ पे कोई भी इवेंट यूज़ कर सकते हो। HTMX custom event भी सपोर्ट करता है, जिसको यूज़ करके आप इवेंट लिसनर रजिस्टर कर सकते हो। इसके अलावा आप ऑन एट्रीब्यूट यूज़ करके किसी भी एलिमेंट को JavaScript फंक्शन भी अटैच कर सकते हो या साइन कर सकते हो। इतना ही नहीं, लेट्स से मेरे पास एक इनपुट फील्ड है, ठीक है, यहाँ पर इसको मैं हटा देता हूँ। नॉर्मली इनपुट फील्ड है, ठीक है, ये कैसा है, टेक्स्ट टाइप का है, और लेट्स इस पे मैं नेम एट्रीब्यूट ऐड कर देता हूँ क्यू। अब मैं यहाँ पे HTMX use करना चाहता हूँ, सो एच एक्स प्रीफिक्स लगाना पड़ेगा गेट, और मैं यहाँ पे URL दूंगा जिससे मुझे डेटा चाहिए, तो मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया। अब मुझे क्या करना है, आप मैं एक यहाँ पर डिव बना रहा हूँ, डिव, ठीक है, और मैं इसके ऊपर आईडी अटैच कर रहा हूँ जिसका नाम दे रहा सर्च रिजल्ट्स, ओके। अब मैं यहाँ पर इसका टारगेट सेट कर देता हूँ इसी चीज़ को, सो एच एक्स हाइफन टारगेट जैसा भी आपने देखा, और क्योंकि ये मेरा आईडी है इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, इससे पहले हैश लगेगा और ये चीज़, ठीक है। और इसके बाद मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इसकी ट्रिगर डिफाइन करना चाहता हूँ, सो एच एक्स हाइफन ट्रिगर, मैं कह रहा की अप और मैं डिले दे रहा, ठीक है, डिले में कितना दे रहा, 1000 मिली सेकेंड मैंने पास कर दिया। साथ में मैं यहाँ पे क्या देता हूँ, place holder search, let's see क्या करता है। तो मैंने क्या बोला, जैसे ही मेरा की अप हो और डिले 1 सेकेंड हो उसके बाद ही ट्रिगर हो। रिफ्रेश, ये देखिए मैं यहाँ पे लिख रहा रोहित और ये देखिए राइट, यहाँ पे रिस्पॉन्स क्या है, रोहित is here, और ये उस कंटेनर के अंदर जो मैंने आईडी पास की थी यहाँ पर सर्च रिजल्ट यहाँ पे आ गया Rohit is here, right. Same अगर मैं ट्राई करूँ मोहित, मोहित is here, अगर मैं कुछ और करूँ जो मेरे डेटाबेस में नहीं है, डेटाबेस करप्ट हो गया, आपका अपना मैसेज हो सकता है। आई होप अब आपको समझ में आ गया होगा कि HTMX कितना पावरफुल है। Without using any extra JavaScript मैं कैसे इस HTML के साथ इतना interactive पेज बना पा रहा हूँ। इतना ही नहीं, और देखते हैं, लेट्स से मैं इसको हटा देता हूँ, ठीक है, और उसकी बैटरी खत्म हो गई, लेकिन फिर भी मैं ट्राई करूंगा। मैं यहाँ पर लेट्स से कुछ भी एग्जांपल के लिए मैं यहाँ पर डिव यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है, और मैं यहाँ पे क्या चाहता हूँ, मैं यहाँ पर गेट कॉल करना चाहता हूँ, एच एक्स गेट, और लेट्स से मैं काइंड ऑफ न्यूज़ दिखाना चाहता हूँ यहाँ पर, ठीक है, रैंडम न्यूज़, मतलब न्यूज़ तो नहीं रहेगा लेकिन फिर भी कुछ ऐसा।
ये एपीआई को मैं रिक्वेस्ट भेजूंगा, ठीक है। मैं साथ ही साथ क्या कह रहा हूँ, इसको ट्रिगर इसका डिफाइन कर देता हूँ कि कैसे ये काम करेगा। मैं कह रहा एवरी, फिर बोल रहा है कब एवरी, तो मैं बोला टू सेकेंड। अब हम इसका रिस्पॉन्स देखना है जो कि एवरी टू सेकेंड ये ट्रिगर होगा और इस डिव के अंदर कंटेंट को लोड करेगा। मैं रिफ्रेश किया और ये देखिए, राइट, अभी ये है, फिर चेंज हुआ। आप यहाँ पे देखिए मैं कुछ भी नहीं कर रहा, ऑटोमेटिक रिक्वेस्ट जा रही है एवरी टू सेकेंड। और यहाँ पे देखिए डेटा आ रहा है, जो डेटा आ रहा है यहाँ पे रिप्लेस हो रहा है इस एलिमेंट के अंदर। आप इसको देख सकते हो रियल टाइम में, यहाँ पर ये कंटेंट कैसे चेंज हो रहा। लेट्स आपको फॉर्म वैलिडेशन करना है तो आप इसके साथ भी अच्छे से कर सकते हो, आप एनरिच एक्सपीरियंस दे सकते हो यूज़र को। लेट्स से आपके किसी भी प्रोजेक्ट में इसको इंटीग्रेट करना है, सीमलेसली इंटीग्रेट कर सकते हो, कोई इशू नहीं आता। साथ ही साथ अगर आप कोई बैकएंड फ्रेमवर्क यूज़ कर रहे हो जैसे जैंगो या फ्लास्क या फिर आप बात करें रूबी ऑन रेल, इन सब के साथ आप इसको यूज़ कर सकते हो। आप इसको और भी एक्सप्लोर कर सकते हो इसके अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके जिसका नाम HTMX डॉट ऑर्ग है। ये अल्पाइन जेएस के साथ भी ईजिली इंटीग्रेट हो सकता है। समरी ऑफ वीडियो यही है कि आपने देखा कैसे हम नॉर्मल HTML और HTMX की हेल्प से dynamic web pages, interactive web pages बना रहे थे, कैसे हम Ajax कॉल करके वेब पेज को रियल टाइम अपडेट कर रहे थे। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।